Hello everyone, welcome to my YouTube channel English literature zone. आज के वीडियो में हम लोग doctor Faustus, जो कि Christopher Marlowe की काफ़ी फेमस प्ले है, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो जो है काफ़ी इजी लैंग्वेज में होगा। वीडियो के थ्रू अगर आपका हेल्प होता है, वीडियो आपके सिलेबस का है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। और वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram ज्वाइन कर सकते हो। और वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट है या इंग्लिश लिटरेचर से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप Instagram पे टेक्स्ट कर सकते हो। Telegram का लिंक और Instagram का लिंक दोनों आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। Doctor Faustus, so far as Doctor Faustus is concerned, मतलब जहां तक doctor Faustus का संबंध है, it is one of the greatest Elizabethan tragedy. Elizabethan era का one of the greatest tragedy है। ट्रेजेडी यानी क्या होता है ना, ऐसा प्ले जिसका अंत दुखद हो, मतलब हैप्पी एंडिंग नहीं हो। रिटन बाय Christopher Marlowe, जिसको कि लिखा गया है Christopher Marlowe के द्वारा। The full title of this play, इस प्ले का जो फुल टाइटल है is the fragile history of the life and death of Doctor Faustus. ये इस प्ले का पूरा टाइटल है टाइटल है। It was probably written in 1952। इस प्ले को जो लिखा गया था 1952 में लिख और 1953, मतलब 1952 और 1953 के बीच लिखा गया था। Shortly before Marlowe's death, Marlowe के डेथ के जस्ट पहले 1593, मतलब 1593 में मार्लो की डेथ हुई थी और लगभग उसी टाइम में ये प्ले भी लिखा गया था। और, और मार्लो का जो बर्थ हुआ था तो 1564 में हुआ था, तो बहुत कम मतलब टाइम तक ये मतलब जीवित रहे, फिर भी इनका मतलब जो भी वर्क लिख रखे हैं काफी फेमस रहा। The play was originally published in 1604। Play को ओरिजिनली एक बुक में 1604 में पब्लिश किया गया था। It is a five act play, पांच एक्ट का प्ले है, बेस्ड ऑन जर्मन स्टोरीज, एक जर्मन स्टोरीज पे बेस्ड है, कहानी पे, about the title correct title character Faustus, मतलब जो हम लोग का टाइटल है doctor Faustus, उसी के कैरेक्टर चरित्र पे बेस्ड है। The author of this play, इस प्ले का जो ऑथर मतलब लेखक है Christopher Marlowe, also known as Kit Marlowe, वो किट मार्लो के नाम से भी जाने जाते हैं, was an English playwright, English playwright नाटककार हैं, पोएट हैं, ट्रांसलेटर ऑफ एलिजाबेथन एरा के हैं। He is among of the most famous of Elizabethan playwright. Elizabethan era में जो भी मतलब प्ले राइट नाटककार हुए हैं उनमें से एक थे जो काफी फेमस रहे। सम स्कॉलर ऑल्सो बिलीव, कुछ स्कॉलर्स यानी विद्वान विद्वान का मानना है that he greatly influenced William Shakespeare, कि वो ना विलियम शेक्सपियर को काफी प्रभावित किया, मतलब विलियम शेक्सपियर इनसे प्रभावित हुए, किससे? Christopher Marlowe से। Christopher Marlowe was one of Shakespeare contemporaries. Christopher Marlowe Shakespeare के कंटेम्प्रेरीज यानी समकालीन थे, शेक्सपियर के समय ही थे। One of the most obvious Similarities between the two, इन दोनों के बीच, मतलब क्रिस्टोफर मार्लो और विलियम शेक्सपियर के बीच जो सिमिलैरिटीज है, two was they both wrote in blank verse, कि दोनों जो है ना ब्लैंक वर्स में लिखते थे। एमंग मार्लो नोटेबल वर्क्स, अब मार्लो का जो नोटेबल वर्क्स है, प्रमुख वर्क्स है, इंक्लूड उसमें शामिल है Hero and Leander, Dido Queen of Carthage, Edward Second, Tamburlaine the Great, the Jew of Malta, उसके बाद है द मैसेकर एट पेरिस। ये सब उनका नोटेबल वर्क है, मतलब प्रमुख वर्क है। और इसमें से हम द ज्यू ऑफ माल्टा का तो और वीडियो अपलोड कर रखे हैं, और एडवर्ड सेकेंड पे भी, दो पे हम वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं, एडवर्ड सेकेंड और the Jew of Malta. Doctor Faustus is a well respected German scholar. Doctor Faustus जो हम लोग का no doubt character, important character भी है और इस नॉवेल के प्रोटैगनिस्ट यानी हीरो भी है, और जिसके नेम पे टाइटल भी है इस नॉवेल का। वो क्या है, जर्मन स्कॉलर है, जर्मन विद्वान है। ग्रोस डिससेटिस्फाइड, मतलब डिससेटिस्फाइड है with the limits of traditional form of knowledge. Traditional form जो नॉलेज का था उसे डिससेटिस्फाइड है, मतलब परंपरागत जो नॉलेज का तरीका था, लॉजिक, मेडिसिन, लॉ, रिलीजन और मतलब ये सब जो फॉर्म था वो सब जानते थे, वो लॉजिक से रिलेटेड सारा मतलब वो नॉलेज जानते थे, ट्रेडिशन, मेडिसिन, लॉ, ये सारा वो पढ़ रखे थे। और डिसाइड, और डिसाइड करते हैं that he wants to learn to practice magic, कि वो अब क्या करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं और प्रैक्टिस करना चाहते हैं मैजिक, जादू को। His servant, उनका नौकर Wagner, brings Valdes and Cornelius to him at his behest, मतलब उनके कहने पे वेंगर जो है वॉल्डेज एंड कॉर्नेलियस को लाता है, बुलाता है। Valdes and Cornelius instructs him in black arts, वो लोग इसको मतलब doctor Faustus को सिखाते हैं ब्लैक आर्ट्स यानी वही काला जादू। And he begins his new career, और वो अपना नया करियर शुरू करता है एज ए मैजिशियन, एक मैजिशियन, एक जादूगर के रूप में। By summoning up Mephistopheles a devil, एक डेविल यानी एक राक्षस मेफिस्टोफिल्स को बुलाते हुए। Despite Mephistopheles warning about the horror of the hell, मतलब डिस्पाइट यानी इसके बावजूद जो कि मेफिस्टोफिल्स है उसको मतलब डराया था doctor Faustus को, हॉरर ऑफ हेल मतलब हेल को लेके जो मतलब उसके अंदर दहशत पैदा करने की कोशिश की थी। Faustus tells the devil, Faustus क्या करता है, डेविल को बोलता है, मतलब मेफिस्टोफिल्स को बोलता है to return to his master, कि अपने मास्टर के पास वापस जाने, लूसीफर, लूसीफर के पास, विथ एन ऑफर, एक ऑफर के साथ, ऑफ फॉस्टर सोल्स, फॉस्टर मतलब ऑफर करता है, फॉस्टर खुद का सोल ऑफर करता है यानी खुद की आत्मा, in exchange for 24 years of service for Mephistopheles, मतलब किसके बदले में कि ये मेफिस्टोफिल्स जो मतलब राक्षस जो प्रकट हुआ था मेफिस्टोफिल्स, उसके मतलब वो 24 साल तक क्या करेगा, सर्विस करेगा किसकी, doctor Faustus की सारी बात मानेगा। तो इसके बदले में 24 साल के बाद Doctor Faustus Lucifer को अपना आत्मा देगा, ठीक है। लूसीफर जो मेफेस्टोफिल्स का मतलब गुरु है या फिर उससे ऊपर है। मेफेस्टोफिल्स रिटर्न टू फॉस्टस, अब मेफेस्टोफिल्स रिटर्न फिर से वापस आता है फॉस्टस के पास विथ वर्ड, इस वर्ड के साथ that Lucifer has accepted Faustus offer, कि लूसीफर जो है फॉस्टस के ऑफर को स्वीकार कर लिया है। मेफेस्टोफिल्स डिमांड्स, मेफेस्टोफिल्स डिमांड करता है that Faustus certify the agreement, कि फॉस्टर को क्या करना पड़ेगा, सर्टिफाई यानी प्रमाणित करना पड़ेगा एग्रीमेंट को, written in Faustus own blood, और उसको क्या करना पड़ेगा, खुद के ब्लड से मतलब रिटर्न लिखा हुआ। As Faustus attempt to sign the agreement, और फॉस्टर जैसे ही उस एग्रीमेंट पे साइन करने की कोशिश करता है, his blood कंगील्स, उसका ब्लड कंगील्स यानी जम जाता है। As if refusing to sign, और जैसे ही मतलब वो रिफ्यूज मना करने वाला रहता है साइन के लिए, Mephistopheles fetches some hot coals, अब मेफेस्टोफिल्स राक्षस जो है वो कुछ गर्म कोयला लाता है, to melt the congealed blood, उस जमे हुए ब्लड को मेल्ट यानी पिघलाने के लिए। And Faustus sign the agreement, और फॉस्टस उस एग्रीमेंट पे साइन करता है। As soon as he does so, और जैसे ही मतलब वो ऐसा करता है, the word, एक word O man fly appear on his arm, उनके उसके आर्म पे ओ मैन फ्लाई करके ऐसे मतलब छप जाता है word. Faustus immediately regrets the deal, और उसके बाद फॉस्टस तुरंत रिग्रेट पश्चाताप करने लगता है इस डील पे, but is distracted from his worries, लेकिन उसको अपने चिंता से डिस्ट्रैक्ट कर दिया जाता है। When Mephistopheles summons up a group of devils, जब मेफेस्टोफिल्स एक ग्रुप ऑफ डेविल्स मतलब राक्षसों के ग्रुप को बुलाता है, bringing various riches to him, जो कि उनके लिए उसके लिए बहुत सारा गिफ्ट लाए थे। Faustus ask his question to Mephistopheles, Faustus question करता है मेफेस्टोफिल्स से, tell me where is the place that man call hell, कि पूछता है कि बताओ कि वो प्लेस कहाँ है जिसको लोग हेल कहते हैं, नर्क कहते हैं। द मेफेस्टोफिल्स रिप्लाईज, मेफेस्टोफिल्स जवाब देता है, एनी प्लेस, कोई भी ऐसा जगह, वेयर गॉड is not, जहां भगवान नहीं है, is hell, वह हेल है। All places shall be hell, सारा जगह हेल हो सकता है, that is not heaven, जो कि हेवन नहीं है। Marlowe describe hell by saying, अब जो क्रिस्टोफर मार्लो है वो डिस्क्राइब करते हैं इस नॉवेल के थ्रू हेल क्या है। Hell is just a frame of mind, ये नॉवेल है का लाइन है जो कि काफी फेमस लाइन है। Then तभी Faustus ask Mephistopheles for a wife, एक वाइफ के लिए बोलता है, फॉस्टस बोलता है मुझे अब एक वाइफ चाहिए मेफेस्टोफिल्स से, क्योंकि अब तो मेफेस्टोफिल्स सेवा में है फॉस्टस के, तो मतलब डिमांड करता है बहुत सारा चीज। But Mephistopheles can not do anything related to marriage, लेकिन मेफेस्टोफिल्स कोई भी ऐसा काम मतलब मैरिज से रिलेटेड कोई भी काम नहीं कर सक-, सकता है, because क्योंकि marriage is a holy ceremony, क्योंकि मैरिज जो है पवित्र सेरेमनी संबंध है, या मतलब पवित्र मतलब एक तरह से पवित्र रिश्ता है ना, तो राक्षस है, डेविल है, तो वो लोग सिर्फ बुरा काम करते हैं, तो मैरिज से रिलेटेड कोई भी काम वो लोग कर नहीं सकते हैं। So he summons a devil woman instead, so इसके बदले में वो एक डेविल वुमेन, एक मतलब बुरी औरत यानी राक्षस जो राक्षसी होती है उसको बुला लेता है, एक मतलब औरत को। Mephistopheles gives Faustus book, Mephistopheles Faustus को बुक देता है containing all the knowledge of astronomy, जिसमें एस्ट्रोनॉमी खगोलविद वाला, खगोल वाला पूरा ब्रह्मांड का नॉलेज हो, एंड द स्टार का नॉलेज हो, as well as all planet, सारे प्लेनेट ट्रीज सबका नॉलेज हो। Faustus again begins to regret, फिर से फॉस्टस रिग्रेट करने लगता है, पश्चाताप, गिविंग अप his soul, कि हम अपना सोल दे देंगे 24 साल बाद, ये सब सोच के थोड़ा सा फिर वो नर्वस होता है, एंड कंसिडर रिपेंटिंग, और फिर से पश्चाताप करता है। मेफिस्टोफिल्स टीचेस हिम, मेफिस्टोफिल्स उसको बताता है about the movement of planet, planet के मूवमेंट के बारे में, and the composition of the universe, universe के कॉम्पोजिशन यानी रचना के बारे में। फॉस्टस आस्क, फॉस्टस पूछता है हु मेड द वर्ल्ड, कि इस वर्ल्ड को कौन बनाया, but Mephistopheles refuses to answer. फिर से मेफिस्टोफिल्स क्या करता है, रिफ्यूज यानी मना कर देता है आंसर देने से, as he does not want to say the name of God. क्यों? क्योंकि वो मेफिस्टोफिल्स इसलिए मना कर देता है क्योंकि वह भगवान का नाम नहीं लेना चाहता है, क्योंकि जो यूनिवर्स बनाया कहीं ना कहीं भगवान बनाया ऐसा मानना था, तो ये मेफिस्टोफिल्स भगवान का नाम नहीं लेना चाहता है, इस वजह से वो इस चीज का आंसर नहीं देता है कि कौन यूनिवर्स बनाया। This makes Faustus want to repent again, और फिर से इस चीज पे फॉस्टस रिपेंट करने लगता है, मतलब पश्चाताप, एंड टर्न टू गॉड, और भगवान की तरफ होना चाहता है, क्योंकि उसको मतलब नो डाउट आंसर नहीं मिला था यहाँ पे कि भगवान मतलब यूनिवर्स वर्ल्ड कौन बनाया। एट दिस, और इसी पर लूसीफर अपीयर, लूसीफर अपीयर होता है जो मेन डेविल है, मेन राक्षस है, विथ अदर डेविल्स, दूसरे डेविल्स के साथ, टेलिंग फॉस्टस, और जो बताता है फॉस्टस को, not to speak of God and और क्रिस्ट, कि तुम्हें ना मतलब कोई भी भगवान या क्रिस्ट से बात मत करो, उसको याद मत करो, ये सब बोलता है। फॉस्टस अपोलाइज, अपोलाइजेस एज्योर्स, अपोलाइजेस यानी फॉस्टस पहले माफी माँगता है एंड एज्योर्स उसको निश्चित करता है लूसीफर, लूसीफर को that he will reject gods, कि वो मतलब भगवान को फिर से अब याद नहीं करेगा। लूसीफर्स इंटरटेन फॉस्टस, लूसीफर क्या करता है, इंटरटेन करता है फॉस्टस को by summing up personification of seven deadly sins, मतलब उसको पर्सोनिफिकेशन यानी अवतार के बारे में बताता है, सेवन डेडली सिंस के अवतार के बारे में बताता है और मतलब इंटरटेन करता है कहानी के through. Lucifer gives Faustus another book, फिर से लूसीफर एक दूसरा बुक देता है, है फॉस्टस को टू लर्न, पढ़ने के लिए, फ्रॉम बिफोर लिविंग, जाने से पहले, वहाँ से जाने से पहले। ए स्टबल मैन, और एक स्टबल मैन है, मतलब स्टबल में जो घोड़ों के साथ रहता है ना, वो है रॉबिन स्टिल। ये क्या करता है, चुराता है one of Faustus spell book, Faustus का एक जादुई बुक चुरा लेता है, एंड टेल्स हिज फ्रेंड, और अपने फ्रेंड राफे को बोलता है that they should try to cast some magic spell, कि उन लोगों को कुछ जादू करने का ट्राई करना चाहिए, अपने फ्रेंड को बोलता है। ऑन द अदर हैंड, वहीं दूसरी तरफ Mephistopheles has taken Faustus on a grand tour, Mephistopheles एक बड़े से टूर पे ले जाता है ऑफ द वर्ल्ड, मतलब पूरे वर्ल्ड के टूर पे मेफिस्टोफिल्स फॉस्टस को ले जाता है। इन्हें चैरियोट ड्रॉन्स बाय ड्रैगन, एक चैरियोट यानी रथ पे जो कि खींचा जाता है ड्रैगन के द्वारा, in order to learn all the secret of astronomy, ताकि वो क्या कर सके, लर्न, जान सके सारा सीक्रेट एस्ट्रोनॉमी का। The pair is now head Header for Rome. अब जो ये दोनों पेयर है मतलब मेफिस्टोफिल्स और फॉस्टस जाते हैं रोम की तरफ। He goes to the Pope's court, Pope के कोर्ट, पॉप एक राजा है उसके कोर्ट में जाते हैं इन रोम, रोम में। मेक्स हिमसेल्फ इनविजिबल, खुद को गायब करके, and disrupts the Pope's banquet, और डिसरप्ट यानी पूरा मतलब गड़बड़ कर देते हैं, पूरा मतलब खराब कर देते हैं बैंक्वेट, पोप के बैंक्वेट यानी दावत को, वहां मतलब भोज चल रहा था उसको बर्बाद कर देते हैं। फॉलोइंग दिस इंसिडेंट, इस इंसिडेंट के बाद ही travels through the courts of Europe, courts of Europe जाता है with fame spreading as he goes, और जहां भी जाता है उसका फेम जो है प्रसिद्धि फैलती जाती है, क्योंकि वो अब मैजिशियन भी बन गया है तो बहुत कुछ कर सकता है। Eventually he is invited to the court of German emperor, अब उसको इन्वाइट किया जाता है जर्मन एम्पायर के कोर्ट में, जिसका, जिनका नाम है Charles we, Charles five. The enemy of the Pope, जो कि एनिमी रहता है पोप का, क्योंकि पोप जो है अच्छा आदमी है और अच्छा आदमी के यहाँ जब ये गया था, मतलब जो भी गया था किसके साथ, मेफिस्टोफिल्स के साथ, तो ये लोग उसको परेशानी किया। और यहाँ पे फिर से चार्ल्स फाइव जो है वो अच्छा आदमी नहीं है, मतलब डेविल्स के मतलब पक्ष में रहता है, तो इस वजह से वहां गया तो इसको बहुत ज्यादा मतलब इन्वाइट किया गया था, जो कि पोप का एनिमी था। Charles five is exceedingly impressed, Charles five बहुत ज्यादा इम्प्रेस्ड होता है, बट ए नाइट, लेकिन एक नाइट यानी उसके मतलब राजमहल में एक जो सिपाही होता है वो था, ऑफ his, उसका ही सिपाही जो था, इज अनकंफर्टेबल, वो क्या होता है अनकंफर्टेबल होता है विद द डेविलिश मैजिक, इस मतलब बुराई वाला जादू, मतलब राक्षसों वाला जादू से अनकंफर्टेबल होता है। एंड is sceptical of Faustus, और स्केप्टिकल ऑफ फॉस्टस मतलब वहां से जाने लगता है, मतलब उसको अच्छा नहीं लगता है ये सब चीज। Faustus repays the knight's rudeness, और फॉस्टस मतलब इस चीज के बदले रिपे करता है, उसका जवाब देता है उस नाइट के रूडनेस का, by making horns appears on his head, मतलब उसके हेड पे हॉर्न्स, हॉर्न्स मतलब यानी सिंग बना देता है, उसका जवाब देता है इस तरीके से। फ्यूरियस द नाइट्स, अब वो नाइट्स जो डर गया है, वाउज रिवेंज, वो भी रिवेंज लेना चाहता है, बदला लेना चाहता है। आफ्टर डेथ, उसके बाद Faustus visit to a horse trader, एक घोड़े के व्यापारी के पास जाता है, who ask to buy his horse, जो कि उसको एक घोड़ा खरीदने के लिए बोलता है। फॉस्टस एग्रीज, फॉस्टर मान जाता है, बट टेल्स हिम, लेकिन फिर उसको बोलता है not to ride the horse into water, कि वाटर में इस घोड़े को मत ले जाना। मीनवाइल तभी Robin and his fellow Ralph, जो रॉबिन और उसका मतलब फेलो था, सहपाठी था रेफ, जो कि चुराया था doctor Faustus का जादू वाला book, manage to summon up Mephistopheles, ये लोग मैनेज कर लेता है उस जादू वाले बुक से किसको बुला लेता है, मेफिस्टोफिल्स को बुला लेता है। Who threatens to turn Robin and Rafe into animals, जो कि थ्रेटन यानी डराता है, धमकाता है रॉबिन और राफे को कि वो क्या करेगा, टर्न इनटू एनिमल्स, उन लोग को एनिमल्स बना देगा, जानवर बना देगा, to punish them for their foolishness, मतलब वो लोग जो मूर्खता किया है मेफिस्टोफिल्स को बुलाया है जादू के थ्रू, तो इसके लिए वो उसको क्या बना देगा, जानवर बना देगा, ये धमकाता है। As the 24 years of his deals with Lucifer, अब जो लूसीफर के साथ 24 साल का डील किया गया था, कम टू क्लोज, वो क्लोज आ रहा था, मतलब 24 साल बीत रहे थे। वेंगर इज वरीड, अब वेंगर जो मतलब doctor Faustus का नौकर था वो वरीड है, चिंतित है। फॉस्टस will die, उनकी फॉस्टस जल्दी मर जाएगा क्योंकि सोल ले जाएगा 24 साल बाद, तो सोल तो किसी की तभी ले जा सकते हैं जब वो मर जाए, तो इस वजह से ये वेंगर वरीड है कि अब मेरा मालिक जो है मर ही जाएगा। As he has given his property to Wagner, और इस वजह से वो जो है ना doctor Faustus क्या किया, अपना सारा प्रॉपर्टी वेंगर को भी दे दिया है। एक ग्रुप ऑफ स्कॉलर, एक स्कॉलर का जो ग्रुप है, आस्क्स, पूछता है him to call up the spirit of Helen of Greek, कि एक हेलन है ग्रीक की थी, उसको मतलब उसके स्पिरिट को बुलाने के लिए बोलता है, किसको, doctor Faustus को। The most beautiful women in the world, जो कि वर्ल्ड की सबसे ब्यूटीफुल वुमेन रहती है, सुंदर रहती है, विच ही डज, और जो कि वह करता है। Then sudden, तभी एन ओल्ड मैन अपियर्स, एक बूढ़ा आदमी अपियर यानी प्रकट होता है, and urges Faustus to repent, और फॉस्टस को बोलता है कि, कि तुम पछतावा कर लो। Faustus is troubled and repent, और फॉस्टस क्या होता है, परेशान हो जाता है। क्यों परेशान होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं उसका 24 साल अब खत्म होने वाला है। एंड रिपेंट, और पछतावा भी करने लगता है। Mephistopheles calls him a traitor, अब मेफिस्टोफिल्स उसको मतलब ऐसा देख के कि वो भगवान को याद कर रहा है या पछतावा करने की कोशिश कर रहा है, उसको क्या बोलता है, ट्रेटर बोलता है, गद्दार। किसको, doctor Faustus को। फॉर his डिसओब्लाइडेंस, मतलब जो मतलब आज्ञा का पालन नहीं कर रहा है, मतलब जो भी उन लोग का डील हुआ था, तो इस वजह से वो उसको गद्दार बोलता है। Faustus apologizes and resolve not to repent, माफी माँगता है फिर से फॉस्टस एंड रिजॉल्व और कंफर्म करता है कि वो अब फिर से रिपेंट, पछतावा नहीं करेगा। Faustus ask Mephistopheles to make Helen his lover. Faustus फिर यहाँ पे मेफिस्टोफिल्स को बोलता है कि मैं, कि हेलन जो सबसे खूबसूरत लड़की थी वर्ल्ड की, उसको लवर बना देने, सो ताकि that her beauty can distract him, ताकि उसकी सुंदरता उसको डिस्ट्रैक्ट कर सके फ्रॉम his impending डूम, मतलब उसका जो आने वाला जो प्रलय है, मतलब जो एंड में होने वाला है, उस चीज से वो दूर रहे उसकी ब्यूटी की वजह से। As Faustus death drawn draws nearer, जैसे ही फॉस्टस का डेथ का दिन नजदीक आते जा रहा था, ही tells to the group of scholar, तो वो जो स्कॉलर का ग्रुप था जो कि हेलन का स्पिरिट बुलाने बोला था, उनको बताता है अबाउट the deal, deal के बारे में, he had made with Lucifer, जो कि लूसीफर के साथ किया था। They go to pray for his soul, soul, वे लोग जाते हैं इसके सोल, आत्मा के लिए प्रे करने। Faustus realizes that he has only 1 hour, अब फॉस्टस रियलाइज करता है उसके पास सिर्फ अब एक ही घंटा बचा है लेफ्ट टू लिव, जीवित रहने के लिए। He calls out to God, अब ये अंत में जब एक घंटा बचा है तब ये भगवान के पास जाता है, saying that one drop of Christ ब्लड वुड सेव हिम, ये कहते हुए कि भगवान मतलब क्रिश्चियन जो के जो भगवान है क्रिस्ट, उनका एक बूंद जो ब्लड का उसको बचा सकता है, किसको, फॉस्टस को। But he is unable to commit to repenting, लेकिन फिर यहाँ पे वो अनेबल मतलब और सहयोग हो जाता, नहीं कर पाता है अच्छे से पछतावा। द क्लॉक स्ट्राइक्स मिडनाइट, अब आधी रात हो चुकी है, टाइम खत्म हो गया, अब आधी रात को क्लॉक स्ट्राइक्स यानी हड़ताल पर चल, स्ट्राइक्स का मतलब यही होता है हड़ताल करना, मतलब रुक गई है अचानक से। Faustus time is up, Faustus का टाइम खत्म हो गया है। ही क्राइज आउट, वह रोना शुरू करता है। मेकिंग ए लास्ट प्रॉमिस, और एक लास्ट प्रॉमिस चाहता है, टू बर्न हिज बुक, कि उसका बुक जो है जला दिया जाए, मतलब वो जादू वाला। एज डेविल्स सराउंड हिम, और जो उसके चारों ओर जो डेविल हैं, and carries his soul off to hell, और उसका सोल क्या करते हैं, ले जाते हैं कहाँ, हेल में, नरक में। इन द नेक्स्ट मॉर्निंग, और अगली सुबह, the scholar finds Faustus limbs, Faustus के मतलब शरीर मिलता है स्कॉलर्स विद्वानों को, and decided to hold a funeral for him, और वो लोग डिसाइड करते हैं कि एक फ्यूनरल यानी दाह संस्कार इसका किया जाए। एट द एंड, और एंड में कोरस सेज, कोरस कहते हैं, कोरस कौन होता है ना, चर्च में जो मतलब सिंगर होते हैं ना कुछ जो साइड में गाते रहते हैं, जिनको ओपेरा सिंगर बोलते हैं, तो वो लोग अंतिम में कहते हैं Faustus is example not to, Faustus is example है इस चीज का कि नॉट टू ट्राई लर्न, कि वैसे चीज को मतलब लर्न सीखने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, अनलॉफुल थिंग्स, जो अनलॉ हो, मतलब जो नियम के अगेंस्ट हो, कानून के अगेंस्ट हो, beyond the limits of appropriate human knowledge, जो कि ह्यूमन नॉलेज का जो एक लिमिट है उचित, उसके अप्रोप्रिएट उसके परे हो। तो यहाँ पे वीडियो खत्म होता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे, आपके लिए हेल्पफुल है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।